हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं sql tutorial. आज है डे ट्वेंटी फिफ्थ, तो आज हम देखने वाले हैं stored procedure. मान लीजिए आपको a group of SQL statements लिखनी है और कोड जो आपकी SQL क्वेरी है उसको आप बनाना चाहते हैं रीयूजेबल, कि जिसको हम बार बार यूज कर पाएँ। तो ऐसी कोई क्वेरी होगी जो कॉम्प्लेक्स होगी या काफ़ी, लेकिन आप उसको बार बार यूज करना चाहेंगे तो आप स्टोर, stored procedure बना सकते हैं और उसको बार बार यूज कर सकते हैं जब भी उसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो कैसे बनाएँगे हमें देख, देखना है। तो उसमें आपको याद रखना है कि जब आप स्टोर्ड, जैसे आप टेबल बनाते थे क्रिएट टेबल, फिर आपने बनाया क्रिएट व्यू, तो इसी तरह से आप बनाएँगे क्रिएट प्रोसीजर। तो यहाँ पर जो stored procedure होता है उसकी हेल्प से आप अपने कोड को एक तो टाइम बचा सकते हैं और बस आप उसको कॉल कराना होता है। जो भी क्वेरी रीयूजेबल बनाना चाहते हैं आप, तो उसको एक बार आप stored procedure बनाएँगे और उसमें S group of SQL statement लिखेंगे और उसके बाद आप सिर्फ एक कॉल कराएँगे उसको, प्रोसीजर को, और जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी कराएँगे और उसको ड्रॉप भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। आप देखिए सिंटैक्स क्या है। सबसे पहले हमने ऊपर लिखा डिलीमीटर। डिलीमीटर मतलब है यहाँ पर जब मैं क्वेरी लिखूंगा तो सेमी कोलन क्या करता है, सेमी कोलन ब्रेक कर देगा, ठीक है, हर लाइन को। इसलिए हमने यहाँ पर डिलीमीटर लिया ऊपर और नीचे एंड के बाद हमने क्लोज किया। तो यहाँ पर आप सारी लाइन एक साथ लिख पाएँगे और सबसे लास्ट में डिलीमीटर में यूज कर लेंगे सेमी कोलन। देखिए सबसे पहले इसमें क्रिएट प्रोसीजर, उसके बाद प्रोसीजर का नाम, उसके बाद आप देख रहे हैं बिगिन और एंड। इसके बीच में सिर्फ वही क्वेरी है जो आज तक आप करते आ रहे हैं। सेलेक्ट क्वेरी चलाएँगे, फ्रॉम लगाएँगे कौन सी टेबल से, वेयर कंडीशन, ज्वाइन का यूज कर सकते हैं। जो कॉम्प्लेक्स आपको क्वेरी आ जाती है अगर ज्वाइंस वगैरह है तो वो उसको आप ग्रुप वगैरह बनाकर उसमें stored procedure आप जो है सेव करके रख सकते हैं। और बार बार अगर उस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो आप उसको सिर्फ कॉल कराना है, तो इससे काफ़ी टाइम बच जाता है। तो सिंपल सबसे पहले ध्यान रखना है, डिलीमीटर आएगा ऊपर, डिलीमीटर हम यूज कर लेंगे, आप डॉलर लगाएँ कुछ भी लगाएँ। उसके बाद आएगा क्रिएट प्रोसीजर और प्रोसीजर का नाम आ जाएगा। यहाँ मैं एक प्रोसीजर का नाम, उसके अंदर पैरामीटर आप पास करा सकते हैं, तो वो भी हम एग्जांपल देखेंगे किस तरह से पैरामीटर हम पास करा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कंडीशन जो भी होगी सिंपल। तो प्रोसीजर ऐसा कुछ नहीं है, जैसे आप एक सोच लीजिए, जैसे एक फंक्शन बनाते हैं ना, उसमें सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन रखते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की हुई आपने, अगर आप वो सोचेंगे थोड़ा हेल्प मिलेगी इसमें। बस यहाँ पर जो एक बॉडी होती है इसकी, यहाँ पर जहाँ पर स्टेटमेंट लिखेंगे वो बिगिन और एंड के बीच में लिखा जाता है। और सिर्फ आपको इसको एक आपको याद रखना होगा कि क्रिएट प्रोसीजर और प्रोसीजर नेम, ये लाइन तो है, बाकी अंदर आप देखें बिगिन और एंड के अंदर पूरी वही क्वेरी है जो आप तक अभी तक वीडियो में करते आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डिलीमीटर ऊपर लगाएंगे और एंड जो बिगिन के का जो एंड है उसके आगे डिलीमीटर को एंड कर देंगे, वो जो आपने डॉलर साइन लगाया मैंने। और सबसे नीचे फिर उसको बता देंगे कि डिलीमीटर सेमी कोलन, कि यहाँ पर हमारा जो यह लिख रहे हैं क्वेरी वो यहाँ पर एंड हो गई है। तो मैं इसको हटा के दिखाता हूँ। ये था हमारा एक सिंपल सा क्रिएट प्रोसीजर, उस प्रोसीजर का नाम और उसके बीच में सिर्फ बिगिन और एंड, और अंदर हम वही क्वेरी लिखते हैं जो अभी तक लिखते आ रहे हैं। चाहे आप ज्वाइन लगाएं, चाहे आप केस लगाएं, चाहे if else लगाएं, तो वो मैं सारी सारी चीज़ें बताऊंगा। मैं आप कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, ये तो आपने समझ लिया है टाइम बचाने के लिए। तो यहाँ पर जैसे मैं कॉपी पेस्ट करूँगा तो यहाँ पर एक एरर शो कर रहा है, इसको मैं दोबारा से करता हूँ। पहले मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ select star from products table को यूज करें तो पहले हमें देखना होगा ये है हमारी प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स टेबल, तो इसी पर हम यूज कर रहे हैं इस टेबल को। और ये देखिए हमने कॉपी पेस्ट किया, यह प्रोसीजर का नाम हुआ आया और नीचे बिगिन और एंड में सिंपल वही सेलेक्ट वाली स्टेटमेंट स्टेटमेंट और नीचे जीरो रोज अफेक्टेड और डिलीमीटर वाला देखो रह गया, उसको एंड एंटर मारेंगे, एंटर करेंगे, ठीक है। ये रहा हमारा दिस, ठीक है, एंटर किया मैंने, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा आना चाहिए था, चलिए मैं एंटर कर लेता हूँ। अब देखते हैं इसको हम कॉल कराएंगे। कॉल कैसे कराएंगे? अब हमने एक बार अब प्रोसीजर अब आपने बना लिया तो आप सिंपल लिखेंगे कॉल और फिर प्रोसीजर का नाम, तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, दोनों तरह से कॉल करा सकते हैं आप इसमें MySQL में। तो देखिए यहाँ मैंने लिखा कॉल प्रोड, तो देखिए प्रोसीजर का नाम, तो अब ये टेबल हमें मिल गई। तो ये तो एक सिंपल सा है। मान लीजिए आप बहुत बड़ी क्वेरी लिख रहे हैं, बहुत बड़ा डेटाबेस है, तो वहाँ आपका इसमें प्रोसीजर बनाएंगे तो वहाँ पर आपको इसका पता चलेगा, ठीक है। यहाँ तो मैंने पूरी टेबल दे दी है, आप इसमें केसेस लगा सकते हैं और एम्प्लॉय का या प्रोडक्ट टेबल है जो भी होगा, ऑर्डर टेबल प्रोडक्ट ज्वाइन लाकर यहाँ से एक स्पेसिफाइड कंडीशन देकर आप उसको चला सकते हैं, बड़ी से बड़ी क्वेरी यहाँ पर चला सकते हैं, ठीक है। तो एक बार ये सेव हो जाएगा प्रोसीजर, तो उसके बाद आप जब ज़रूरत हो रीयूज कर सकते हैं आप इसको। तो मैं यहाँ पर इसी तरह से बिल्कुल सारे सेम है, ठीक है, सिर्फ कंडीशन है। देखो SQL क्वेरी का आपको सोचना नहीं है, सब वही है जो पहले से चल रहा, सिर्फ वहाँ पर एक बिगिन और एंड ब्लॉक बन गया और ऊपर एक क्रिएट प्रोसीजर और प्रोड लिखना है। अंदर क्या होगा, सेलेक्ट वही क्वेरी फ्रॉम प्रोडक्ट टेबल से मैं अब दो फील्ड यहाँ पर ले रहा हूँ। देखिए मैं अगर इसको हटा दूंगा तो आप देखिए अब कितना आसान रहेगा देखना। ये देखिए ये सिर्फ प्रोसीजर का नाम है, क्रिएट प्रोसीजर, जैसे टेबल क्रिएट करते हैं नीचे बिगिन और एंड के बीच में ही बस क्वेरी लिखनी है।
तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ सिंपल। अब यहाँ मैं दो फील्ड दिखा रहा हूँ यहाँ पर, देखिए। अब मैं इसको सिंपल कॉल करूँगा, एंटर कर लेता हूँ। सबसे लास्ट का डिलीमीटर जो सेमी कॉलन है, तो यहाँ हमारा जो सेमी कॉलन ही चलेगा। मैं इसको कॉल करा लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर हम दो फुल फील्ड लिए थे, तो अब कभी भी आप इसको जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप इसको सिर्फ कॉल कराना है और क्वेरी देखनी है, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ पर सीख रहे हैं SQL procedures बनाना, तो किस तरह से हम अपनी जो क्वेरी है कॉम्प्लेक्स क्वेरी को बार बार ना लिखना पड़े, या तो आप नोटपैड में सेव करेंगे तो उसको फिर ढूंढते रहेगा, बहुत सारी क्वेरीज हो जाती है, फिर दोबारा कॉपी पेस्ट करके आप बनाएँ, तो इससे अच्छा कि एक प्रोसीजर बनाएँ और उसको रीयूज कर रीयूज करें, ठीक है। देखिए यहाँ पर मैंने एक कंडीशन लगा दी है, सब कुछ वही है, price greater than equal to two thousand, ठीक है। तो मैंने एक प्रोसीजर बना रहा हूँ जहाँ पर दो फील्ड मेरे होंगे यहाँ पर, प्राइस और नेम, लेकिन वहाँ कंडीशन ये है, वेयर क्लोज का यूज कर रहा हूँ मैं कि प्राइस ग्रेटर देन 2000 होना चाहिए। तो ये आपको अभी एक आसान लग रहा होगा, लेकिन जब बड़ी क्वेरी आएगी तो वहाँ पर बड़ी डेटाबेस आता है तो वहाँ पर बड़ी से बड़ी क्वेरी लिखी जाती है, वहाँ आपको पता चलेगा इसका। तो यहाँ देखिएगा जो मैंने कंडीशन दी थी वही वहाँ शो कर रहा है, ये देखिएगा प्राइस और greater than equal to two thousand. तो इस तरह से हम यहाँ जो बिगिन और एंड के बीच में क्वेरी लिख रहे हैं वो सब वही है जो आप करते आ रहे हैं, चाहे आप ज्वाइन लिखा लगाएं यहाँ पर दो टेबल को जोड़ें, ठीक है, चाहे कहने का मतलब आपको क्वेरी लिखना है। यहाँ देखिए इस तरह से लिख सकते हैं, बिटवीन यूज कर सकते हैं। अब बाकी सब वही आ रहा है, आपको याद आ रहा होगा, आपने इतने वीडियोज देख लिए, ठीक। मेन चीज़ समझना था कि आपको प्रोसीजर का सिंटैक्स जो है कैसे लिखते हैं। सिंपल जैसे क्रिएट टेबल, टेबल नेम होता है, ऐसी क्रिएट प्रोसीजर, प्रोसीजर नेम होता है, ठीक है। यहाँ पर आता है if column, if true, if true और फॉल्स। ये मैं पहले भी देखेंगे आप डे 14 में, तो वहाँ यूज शायद मैंने केसेस यूज किए वहाँ पर। इफ़ भी क्या होगा, मुझे कुछ नहीं करना है इसमें, सेलेक्ट दो नेम और प्राइस लाने हैं, कॉमा। अब तीसरे में मैंने कंडीशन लगा दी, मैं देखना चाहता हूँ कि अगर प्राइस लेस देन 600 हो तो वहाँ पर ट्रू केस में नो डिस्काउंट आ जाए, अदरवाइज वहाँ पर डिस्काउंटेड आ जाए कि इस पर डिस्काउंट हम दे रहे हैं। बाकी फ्रॉम टेबल का नाम आ जाएगा, ठीक है। एलाइजेज आपको आते हैं, सिंपल ये बनाया। मैं कॉल प्रोसीजर करूँगा, जब भी ज़रूरत पड़ेगी मैं सिर्फ कॉल प्रोसीजर लिखूँगा, कॉल करा लूँगा इसको। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और फिर देखना लेस देन जो 600 है वहाँ पर नो डिस्काउंट आया, इस पर कोई डिस्काउंट नहीं मिला है। और लिस्ट देख रहे हैं हम, और यहाँ पर हमने डिस्काउंटेड किस पर डिस्काउंट दिया था वो हम चेक कर रहे हैं, यहाँ पर लिस्ट बनाकर देख रहे हैं, ठीक है। तो एक छोटा सा एक एग्जाम्पल थे, बहुत बड़ी बड़ी क्वेरीज आप इस पर लिख सकते हैं। अब आता है केसेस में। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो 14 देखेंगे तो वहाँ केसेस और if else में आपको काफ़ी चीज़ें बताई गई है एग्जाम्पल, और नहीं तो आपको यहाँ भी समझ में आ रहा होगा, ठीक है। सिंपल वही, तो मैंने यहाँ पर एक क्वेरी लिखी है वही सिंपल। यहाँ पर देखिएगा आपने प्रोसीजर का नाम है, बिगिन और एंड के अंदर कुछ भी नहीं, बस मैंने यहाँ पर सेलेक्ट लिखा है नेम और प्राइस। उसके बाद मैंने एक केस लगाया, केस में वैन, आपको पता है वैन आता है, वैन में कंडीशन आएगी कि प्राइस ग्रेटर देन अगर 200 हुआ तो then में आप क्या शो करना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि प्राइस जो है, प्राइस का 10% जो है निकल जाए मुझे, और एल्स के केस में जीरो हो जाए, ठीक है।
और एंड के बाद आपको एक कॉलम देना है, कॉलम देना पड़ता है केस में। उसके बाद फ्रॉम जैसा आप लगा रहे हैं वही, कुछ नहीं करना है आपको, पर ये सोचना है कि मुझे यहाँ पर एक कॉलम सेट करना था, पर वो केस लगा दिया आपने, कॉपी पेस्ट किया, बस सिर्फ आपको कॉल करना होगा। अब ये प्रोसीजर बन गया। अब देखिए यहाँ पर वो कंडीशन देखिएगा बिल्कुल यहाँ पर फुलफिल हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से प्रोसीजर, मैंने काफ़ी सारे एग्जाम्पल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपके समझ में आ जाए। और समझना क्या है दोस्तों, इसमें वही क्वेरी लिख रही है जो पहले से हम करते आ रहे हैं। ये देखिएगा आप यहाँ पर, यहाँ पर आप देख पाएंगे डिस्काउंट की तरह से निकाल लिया हमने उसको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे समझ में आ जाएगा आपके। अगर प्राइस ग्रेटर देन 200 हो then ये प्रिंट हो जाए। सेकंड वाले में भी केस है, लेकिन यहाँ पर मैं मल्टी केसेस यूज कर रहा हूँ, ठीक है। वैन कंडीशन हो रही है काफ़ी सारी, दो है यहाँ पर और भी ले सकते हैं। केस लगाया आपने, ठीक है, दो फील्ड ऊपर आगे सेलेक्ट में, और एक सेलेक्ट के लिए हम यहाँ पर केस ले रहे हैं, ठीक है। अगर हमारा प्राइस 100 से 200 के बीच में हुआ तो वो 10% दिखा दे और अदरवाइज 20% दिखा दे नीचे, अगर 250 से 700 के बीच में होगा। एल्स के केस में कुछ ना हो तो जीरो शो कर दे, और एंड लगाकर आप उसका एनालिसिस दे दीजिए और फ्रॉम किस टेबल से आप ले रहे हैं वो आपको लिखना होगा, सिंपल। तो देखिए बस इतना सा केस है, यानी कि अगर मैं यहाँ देखूँ तो इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, इसको मैं पहले कर लेता हूँ डिलीट, यहाँ कर लिख लेता हूँ कॉपी पेस्ट। देखिए यहाँ पहले डिलीट कर लेता हूँ, जो प्रोसीजर पहले बना हुआ ना मेरे इस नाम का, उसको डिलीट कर लेता हूँ। ड्रॉप करना भी आपको आ गया, ड्रॉप प्रोसीजर if exist और प्रोसीजर का नाम कॉपी किया मैंने, सिंपल। ठीक है, नोट्स आप पढ़ सकते हैं। अब मैंने सिर्फ लिखना है कॉल अब प्रोसीजर का नाम। देखिए अब देखिए टेन, टेन परसेंट और ट्वेंटी परसेंट कंडीशन के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, डिस्काउंट, डिस्काउंट स्टेटस, ठीक है। तो इस तरह से आप बड़े से बड़े जो क्वेरीज आप बना सकते हैं। और यहाँ अगर हम यहाँ मैं कर देता हूँ कॉपी पेस्ट, आप देख सकते हैं मैंने नोट्स बना दिया, आप गिटहब से अपलोड कर सकते हैं इसको। मैंने सबसे टॉप पर मैं हर ट्यूटोरियल में एक लिंक दे देता हूँ, वहाँ आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं शीट को। अब आता है यहाँ पर, यहाँ मैं कर लेता हूँ, चलिए मैं ये तो आप कर ही लेंगे इफ़ कंडीशन एक और, ठीक है। तो मैं पहले ड्रॉप कर लेता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर ये सिंपल वही है, ठीक है। देखिए यहाँ पर ज्वाइन लगा हुआ है, मैं आपको ज्वाइन वाला भी दिखा देता हूँ एक ज्वाइन वाला समझ समझ लीजिए, कुछ नहीं समझना, बस प्रोसीजर का नाम क्रिएट प्रोसीजर और ये बिगिन और एंड के बीच में आपने ज्वाइन लगाना है, ठीक है। इनर ज्वाइन लगा रहा हूँ मैं, और आपको डेटा प्रोसीजर के थ्रू आपको डेटा कॉल कराना, मतलब प्रोसीजर कॉल कराएंगे डेटा शो हो जाएगा। तो प्रोसीजर क्या हुआ, एक ग्रुप ऑफ SQL स्टेटमेंट्स हुआ, और जितना चाहें आप इसमें लिख सकते हैं, बड़ी से बड़ी क्वेरी, और बार बार ना लिखना पड़े, टाइम बच जाए तो एक बार में प्रोसीजर बना है उसको बार बार आप चेक कर सकते हैं। तो अभी हम देखेंगे पैरामीटर्स कैसे पास करते हैं वो भी, ठीक है। तो यहाँ मैं आईडी, एक आईडी मेरी गलत होगी, इसको पीआईडी होगा शायद, दोनों टेबल में पीआईडी लिख लेते हैं। यहाँ पर मैं डेट निकाल लेता हूँ, पी प्राइस और डेट, डेट निकाल लेता हूँ, और यहाँ से मैं अब तो मैंने आपको ज्वाइन वाला भी मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ लिखकर, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा, कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, और यहाँ पर अभी देखिए यहाँ पर बिल्कुल एग्जिस्ट दिखा रहा है, कोई बात नहीं। और इसको मैंने पहले डिलीट कर देना है। चलिए डिलीट का कमांड भी आपको आ गया, कितने आसान होते हैं। व्यू भी आपने ऐसी ड्रॉप किया था, ठीक है, drop view, drop table, drop procedure, similar से। देखिए मैंने कॉपी पेस्ट किया फिर से, और फिर मैं दिखाया था उसको कॉल करना है सिर्फ मुझे, ठीक है। एक बार अब सेव हो जाएगा ये प्रोसीजर, तो देखिए कॉल किया, डेटा शो हो गया, इन्फॉर्मेशन आ गई दोनों टेबल से। कितनी भी टेबल हो आप ज्वाइन करके, मतलब वही है जो आप करते आ रहे हैं, ठीक है, नया कुछ नहीं। दो लाइन याद रखनी है, बिगिन और एंड के बीच में क्वेरी लिखनी है अपनी, और सबसे टॉप पर जो है क्रिएट प्रोसीजर और प्रोसीजर का नाम। लास्ट में कॉल कराना है, जब भी जरूरत पड़े कॉल करा लेंगे, कॉल करा सकते हैं। अब आता है पैरामीटराइज, मतलब पैरामीटर पास करेंगे प्रोसीजर में, तो पैरामीटर भी पास कर सकते हैं आप। तो एक इसका एग्जांपल देख लेते हैं। सिंपल वही है, कुछ भी नहीं, सिर्फ आपको एक पैरामीटर पास करना है जो बाहर से आएगा, यानी कि मैं वहाँ पर एक प्राइस को जो है पैरामीटर पास कराने वाला हूँ बाहर से। आप देखिए नीचे के अंदर क्वेरी लगाई है बिगिन में, select star from products where price is equal to P के इक्वल करा दिया मैंने जो बाहर से पास होगा, और इसको मैंने किया कॉपी पेस्ट। देखिएगा जो पैरामीटर हुआ था प्राइस के इक्वल टू रख दिया बस, और यहाँ पर जब कॉल कराऊंगा तो मुझे यहाँ पर पैरामीटर पास किया जैसे फंक्शन में करते हैं आप नॉर्मल, और उसमें आपको वैल्यू यानी कि आर्गूमेंट यहाँ पर आपको पैरामीटर पास करना पड़ेगा, यानी कि इसकी वैल्यू। तो देखिए यहाँ पर वो नहीं है क्योंकि ये जो टेबल है उसमें ये 600 नहीं है, तो इसलिए वहाँ पर उसने कुछ शो नहीं किया। मैं सबसे पहले ऐसा कर लेते हैं कि टेबल हम चेक कर लेते हैं कि उसमें क्या क्या है। तो हम यहाँ पर लेकर चले प्रोडक्ट्स वाली टेबल नाम की, आ, तो यहाँ पर मैं इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इस नाम ये तो वैल्यू है ही नहीं उसमें। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ जो पास करा रहा हूँ ना प्राइस, प्राइस वो पास करूँ जो मेरी टेबल के अंदर है।
मान लीजिए मैंने यहाँ दिखाया प्रोडक्ट्स टेबल को, मैं यार क्या लिखा गया प्राइस, ये देखिए यहाँ से मैं फाइव थाउजेंड ले लेता हूँ एक और एक वन ट्वेंटी, दो देख लेते हैं। चलिए कॉल किया मैंने, लिखा जीपी और पास कराया फाइव थाउजेंड, एंटर देखिएगा। तो मतलब आप अभी तो ये हमारे पास कुछ ऐसा डेटा नहीं है, लेकिन आप सोचिएगा डेटाबेस अगर इतना बड़ा होगा, टेबल्स आपकी होंगी बहुत सारी, तो उसमें कितना टाइम बचेगा प्रोसीजर बना के। बार बार जो आपको कॉल कराना है, कभी कभी पेज में इतनी सारी क्वेरीज हो जाती है, अगर हम सेव करके भी रखेंगे तो फिर कन्फ्यूजन हो जाता है ढूंढने में, फिर वही बात आ जाती है। तो इसलिए प्रोसीजर बनाकर रखें अगर तो काफ़ी हमें इसमें मदद मिलेगी। तो इस तरह से आप कैसी भी क्वेरी लिख सकते हैं, क्वेरी लिखना आपको आता है। ये देखिएगा मैंने अब इसमें अब नेम चाहे तो आप नेम पास, मैं प्रोडक्ट का नाम पास करूँगा और वहाँ से नेम लेकर आऊँगा। तो मैंने यहाँ पर इसी तरह से बनेगा, तो वेयर कंडीशन में और नेम पास करा लेंगे, ठीक है। और यहाँ नेम देख लेते हैं, कैमरा और टीवी। तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, काफ़ी सारे एग्जाम्पल मैं दिखा चुका हूँ इसमें। ये देखिएगा जो पैरामीटर, इस तरह से पैरामीटर पास कर सकते हैं प्रोसीजर में। तो यहाँ पर मैंने इस बन चुका है, यहाँ पर मैं पास कराता हूँ name C A M E camera, spelling mistake होगी, टीवी लिख कर देखते हैं, कुछ गलत हो गया। आ, फिर मैं इसको ऐसा करता हूँ, ओके मैं यहाँ पर शायद मैं कुछ गलत कर रहा हूँ, जैसे ओके फंक्शन का नाम गलत कर रहा था शायद मैं, तो देखिए उसने वही दिखाया इसमें, ठीक है, उसी नाम का जो नाम पास कर रहे हैं आप उसी का रिकॉर्ड दिखा रहे हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये था प्रोसीजर। इसमें आप पैरामीटर भी पास सकते हैं, एक दो जितने एक दो पैरामीटर जितने भी आप चाहें, और बड़े से बड़े जो आप SQL क्वेरी लिखते हैं या बहुत सारे स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं इसमें, और काफ़ी समय इसमें बच सकता है। तो ये था प्रोसीजर। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं फंक्शन पर लेकर आऊँगा, फंक्शन भी आप कैसे बना सकते हैं और फंक्शन को प्रोसीजर में कैसे पास कराएंगे।